इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Hyrax 10 मिलीग्राम सिरप का इस्तेमाल चिंता का इलाज करने के लिए किया जाता है और यह सर्जरी से पहले या उसके बाद रिलैक्स होने में मदद करता है। इसका इस्तेमाल त्वचा में खुजली, सूजन और एक्जिमा, डर्मेटाइटिस और सोराइसिस जैसी स्थितियों में रैशेज जैसे लक्षणों का इलाज करने के लिए भी किया जाता है। Hyrax 10 मिलीग्राम सिरप को भोजन के साथ या भोजन के बिना लिया जाना चाहिए। इसे बिल्कुल वैसे ही लें जैसे कि डॉक्टर ने पर्ची में लिखा है। Dose और कितनी बार आपको इसकी ज़रूरत है यह इस बात पर निर्भर करते हैं कि आप इसे किस लिए ले रहे हैं। आपका डॉक्टर यह तय करेगा कि आपको अपने लक्षणों में सुधार करने के लिए कितनी आवश्यकता है। जब तक आपके लिए इसे लेने की सलाह दी गई हो तब तक इसे लें। अगर आप कोई खुराक लेना भूल गए हैं तो याद आते ही अगली खुराक लें। हालांकि आपको कभी भी डबल Dose नहीं लेना चाहिए। इस दवा के सबसे सामान्य साइड इफ़ेक्ट में दवा खाने के बाद आने वाली नींद, मिचली आना, उल्टी, पेट खराब होना और कब्ज शामिल हैं। अगर आप इनसे परेशान हैं या स्थिति गंभीर होती जा रही है तो अपने डॉक्टर को बताएं। उन्हें कम करने या रोकने के तरीके हो सकते हैं। इलाज के दौरान गाड़ी चलाने या ध्यान से किए जाने वाले कार्यों से बचना चाहिए। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको हार्ट की समस्या या हाई ब्लड प्रेशर या लिवर या किडनी से संबंधित समस्या हो तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएं। अगर आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। आपके डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में भी जानना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि इनमें से कई इस दवा को कम प्रभावी बना सकती हैं या इसके काम करने के तरीके को बदल सकती हैं। आमतौर पर इस दवा से इलाज के दौरान शराब पीने से बचने की सलाह दी जाती है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।